आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है OnePlus 12R जो कि अंडर 40,000 की प्राइस में लेटेस्ट स्मार्टफोन है। प्रीमियम ग्लास बैक डिजाइन के साथ आता है। वैसे डिजाइन थोड़ा सा OnePlus 11R की तरह ही है, लेकिन इस बार ये phone out of the box oxygen OS 14 के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 14 के ऊपर बेस्ड है। बहुत सारे features इसमें आपको मिलते हैं। आज इस वीडियो में इसका एक फुल review, 40 से ज्यादा features आपको बताने वाला हूं। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। सबसे पहले इस फोन के डिस्प्ले और डिस्प्ले features के बारे में बात करते हैं। ये फोन में आपको मस्त डिस्प्ले दिया गया है, 6.78 इंचेस का कर्व्ड LTPO 4 AMOLED display है। हायर 1.5 के रेजोल्यूशन के साथ इसका रिफ्रेश रेट भी 120 हर्ट्ज का है और ब्राइटनेस तो इसमें आपको 1600 निट्स का दे रखा है, जो कि आउटडोर्स में भी मस्त काम करता है। वैसे बाय डिफॉल्ट इस फोन में आपको हायर रेजोल्यूशन डिसेबल करके दिया गया है, मतलब कि सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर आपको स्क्रीन रेजोल्यूशन का ऑप्शन मिलेगा। यहां से आपको हाई सेलेक्ट करना पड़ेगा अगर आप 1.5 के रेजोल्यूशन को एनेबल करना चाहते हैं। इस फोन में आपको बहुत ही सुंदर लाइव वॉलपेपर्स दिए गए हैं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके वॉलपेपर्स के अंदर जाएंगे तो यहां पर आपको लाइव के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। ये वाला एक नया वॉलपेपर है जो कि आपने OnePlus 12 सीरीज के अंदर देखा होगा, और भी बहुत सारे लाइव वॉलपेपर्स यहाँ पर हैं। बाय डिफॉल्ट आपको AOD भी बंद करके दिया गया है, लेकिन आप उसको एनेबल यहाँ से कर सकते हैं और कुछ नए AODs आपको मिल जाते हैं, जिसके कैनवास और जो बाकी पुराने ऑप्शंस थे वो सब तो यहाँ पर हैं ही। उसके साथ यहाँ पर आपको कार्बन फुटप्रिंट और होमलैंड के अंदर भी कुछ नए ऑप्शंस दिए गए हैं। वैसे मुझे जो सबसे बढ़िया ऑलवेज ऑन डिस्प्ले लगता है वो है ओमोजिस का फीचर। बेसिकली इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके के ओमोजिस दिए गए हैं, आप अपना भी क्रिएट कर सकते हैं। इवन आपके फेस को ये देखता रहता है और आपके फेस के हिसाब से मूव करता है, और ये सब भी आप यूज कर सकते हैं। डिस्प्ले की कुछ और कस्टमाइजेशन सेटिंग्स आपको डिस्प्ले सेटिंग्स में मिल जाएंगी, जैसे कि इस फोन में बढ़िया PWM dimming का ऑप्शन आपको दिया गया है जो कि एंटी फ्लिकर का काम करता है, उसको आप यहां से इनेबल कर सकते हैं। और एक और बढ़िया और नया ऑप्शन यहां पर नेचर टोन डिस्प्ले का है। बेसिकली एनवायरनमेंट के हिसाब से फोन जो है कलर्स को थोड़ा कस्टमाइज करता रहता है। एक और ऑप्शन जो मुझे बहुत यूजफुल और बढ़िया लगता है वो है अडेप्टिव स्लीप का। अगर आप चाहते हैं कि जब तक आप अपने फोन की तरफ देख रहे हैं फोन की स्क्रीन बंद ना हो, जैसे कि अगर आप रीडिंग कर रहे हैं या फिर फोटोज वगैरह देख रहे हैं, उस टाइम पे ये फीचर काफी काम आता है। वैसे डिस्प्ले पे अगर आप कुछ भी देख रहे हैं वीडियोस वगैरह, उसका एक्सपीरियंस और बेटर करने के लिए आपको यहाँ पर वीडियो एनहेंसमेंट इंजन के अंदर भी ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि आप इमेज शार्पनर का ऑप्शन यूज कर सकते हैं या फिर इवन वीडियोस के लिए आपको कलर बूस्ट का ऑप्शन दिया गया है, जो आपकी नॉर्मल SDR quality की वीडियोस हैं उसको भी HDR और बढ़िया क्वालिटी में प्ले करेगा। इस बढ़िया फोन को और खास बनाने के लिए OnePlus ने एक बहुत ही अच्छी चीज की है।
इस फोन में आपको कुछ अमेजिंग features दे रखे हैं। इस फोन के यूआई और बाकी सब features की बात करने से पहले 10 Special Features आपको बताता हूं। एक सबसे स्पेशल फीचर जिसको इस फोन में काफी छुपा के दिया गया है, सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जेस्चर एंड मोशंस के अंदर आपको एयर जेस्चर का ऑप्शन मिलता है। इसके अंदर आप अगर इसको एनेबल कर देंगे तो बेसिकली आप जेस्चर्स की मदद से कॉल्स को पिक या रिजेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अभी मुझको एक कॉल आ रहा है, अगर मुझे उसको पिक करना है तो मैं इस तरीके का जेस्चर कर सकता हूं और कॉल ऑटोमेटिकली पिक हो जाएगा। एक और स्पेशल और नया फीचर आपको सेटिंग्स में नोटिफिकेशन सेटिंग्स के अंदर मिलेगा स्मार्ट नोटिफिकेशन हाइडिंग का। अगर आप चाहते हैं आपका फोन किसी के पास है, दोस्त या किसी अनजान के पास है, उस टाइम पर आपकी नोटिफिकेशंस उनको शो नहीं हो, तो आप बस इस फीचर को एनेबल कर दीजिए, अपना फेस अनलॉक सेटअप कर दीजिए। उसके बाद फोन आपके फेस को डिटेक्ट करता रहेगा। अगर कोई नई नोटिफिकेशन आती है सिर्फ तभी वो शो होगी अगर आपका फेस सामने है। अगर किसी और के पास फोन है तो वो नोटिफिकेशन को फोन ऑटोमेटिकली हाइड कर देगा। नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में ही एक बहुत अच्छा ऑप्शन आपको स्मार्ट सजेशंस का भी दे दिया है। ये भी एक नया ऑप्शन है। बेसिकली अगर आप जोमेटो या स्विगी वगैरह से कुछ फूड ऑर्डर करते हैं, उसका लाइव स्टेटस अब आपको अपनी लॉक स्क्रीन और एओडी के ऊपर दिखता रहेगा। मतलब कितने टाइम में आपके पास खाना आने वाला है वो आप लॉक स्क्रीन से ही देख पाएंगे। गैलरी ऐप या इमेजेस के लिए एक स्पेशल फीचर आपको बताता हूं। अगर आपने कोई भी फोटो कैप्चर किया है, आप बस फोटो के ऊपर लॉन्ग टैप कीजिए और इस तरीके से आप अपना एक कटआउट बना सकते हैं। किसी भी ऑब्जेक्ट का कटआउट भी आप बना सकते हैं और उसको यहां से कॉपी, सेव या शेयर कर सकते हैं। और अगर आप किसी भी फोटो को ओपन करके ये एडिट बटन के ऊपर टैप करते हैं, अब आपको इरेज ऑब्जेक्ट्स का ऑप्शन भी मिल गया है। अगर आप यहां पर इरेजर को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद किसी भी ऑब्जेक्ट को मैं इस तरीके से सेलेक्ट कर देता हूं, फोन जो है ऑटोमेटिकली उस ऑब्जेक्ट को वहां से गायब कर देगा। हालांकि ये कभी-कभी अच्छे से काम करता है और कभी-कभी नहीं भी करता। सिस्टम कस्टमाइजेशन के भी बहुत Special Features आपको इस फोन में मिल जाते हैं, जिसके आप फिंगरप्रिंट एनिमेशन को चेंज कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है तो काफी सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। इवन होरिजोन लाइट का ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पर कर्व डिस्प्ले है तो ये एज लाइटिंग्स और ज्यादा सुंदर लगती हैं और इनको आप तीन कलर्स में यूज कर सकते हैं। एक और स्पेशल फीचर जो पहले आपने OnePlus के फोन्स में नहीं देखा होगा, अगर आप Special Features के अंदर जाएंगे तो आपको स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन मिल गया है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो इस तरीके का ये साइड बार है। वैसे तो इसमें नॉर्मल आप ऐप्स या शॉर्टकट्स वगैरह रख सकते हैं, लेकिन इसकी एक खास बात यह है कि इसमें अब आपको रिसेंट फाइल्स और फाइल डॉक का ऑप्शन मिल गया है, जिससे आप कुछ फाइल्स को भी डायरेक्टली यहां से एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि इस फोटो में से अगर मैं एक कटआउट को सेलेक्ट करता हूं तो उसको डायरेक्टली इस फाइल डॉक में सेव कर सकता हूं। फ्लोटिंग विंडोज भी इस फोन में मस्त तरीके से काम कर रहा है। किसी भी विंडो को ओपन करके, ऐप को ओपन करके आप रिसेंट्स में यहां से फ्लोटिंग विंडो को ओपन कर सकते हैं। वैसे फ्लोटिंग विंडो को डायरेक्टली ओपन करने का भी एक ऑप्शन है। साइड बार से अगर आप किसी भी ऐप को ओपन करते हैं वो भी डायरेक्टली फ्लोटिंग विंडो में ही ओपन होता है। क्योंकि ये फोन थोड़ा बड़े साइज का है तो वन हैंडेड यूसेज को आसान बनाने के लिए एक स्पेशल फीचर बताता हूं। अगर आप होम स्क्रीन सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको आइकन पुल डाउन जेस्चर का ऑप्शन मिलेगा। इसको बस आपको एनेबल कर देना है। उसके बाद आपको होम स्क्रीन के एज से इस तरीके से स्वाइप करना है और सारी ऐप्स आपकी नीचे आ जाती हैं।
जिस भी ऐप को आपको यूज करना है उसके ऊपर इस तरीके से ड्रॉप कर दीजिए। और अगर मैं आपको मेरा सबसे फेवरेट स्पेशल फीचर बताऊं दोस्तों, वो यहाँ पर आपको Special Features के अंदर क्विक लॉन्च का ऑप्शन दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो आप अपने फिंगरप्रिंट सेंसर से कुछ शॉर्टकट्स एनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर आप उन शॉर्टकट्स को सेटअप कर दीजिए। उसके बाद जब भी आप लॉक स्क्रीन से फिंगरप्रिंट सेंसर की मदद से अनलॉक करते हैं तो इसको प्रेस करके रखिए, छोड़िएगा नहीं। यहाँ पर आपको सारे शॉर्टकट्स मिल जाएंगे, जिसके गूगल पे से जल्दी से पेमेंट करना है, कुछ कैलकुलेट करना है या फिर फोटो कैप्चर करना है, वो सब आप कर सकते हैं। वैसे यूआई की बात करूं तो वहां पर भी इस फोन में एक बहुत ही खास चीज है। वैसे ये phone out of the box oxygen OS के साथ आता है जो कि एंड्रॉइड 14 के ऊपर बेस्ड है। इस फोन में अगर आप देखेंगे तो आपको कोई भी ऐड देखने के लिए नहीं मिलेगा। इवन ब्लोटवेयर की अगर मैं बात करूं तो कोई भी ब्लोटवेयर ऐप नहीं है, सिर्फ नेटफ्लिक्स आपको प्री इंस्टॉल मिलता है। और ये नए यूआई की वजह से इस फोन के एनिमेशंस वगैरह और ज्यादा स्मूथ हो गए हैं। यूआई के features की बात करूं तो इस फोन में बहुत सारे जेस्चर्स आपको मिल जाते हैं। सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आपको जेस्चर एंड मोशन का ऑप्शन मिलेगा। इसके अंदर आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स मिल जाते हैं। अगर आप स्क्रीन बंद है कुछ ड्रॉ करके एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं, म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं, या फिर बहुत सारे मोशन जेस्चर्स भी यहाँ पर हैं। वनप्लस के फोन्स का सबसे बढ़िया फीचर जो हमेशा से रहा है वो है जेन स्पेस का या फिर जेन मोड का। बेसिकली ये फोकस मोड की तरह काम करता है। अगर आप चाहते हैं कि कुछ टाइम के लिए आप अपने फोन को यूज नहीं करें तो इस तरीके का आप जेन स्पेस यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। आप अपना मनपसंद यहाँ पर साउंड भी सेलेक्ट कर सकते हैं जो कि उस टाइम पे प्ले होगा। इवन आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि उस टाइम पे आपको किन किन ऐप्स का यूसेज अलाउ करना है। डुअल ऐप्स का ऑप्शन भी आपको इस फोन में मिल जाता है। सेटिंग्स में ऐप्स के अंदर आपको ऐप क्लोनर का ऑप्शन दिया गया है। हालांकि सिर्फ सोशल मीडिया की जो ऐप्स हैं उसके लिए ये काम करता है, तो हर किसी ऐप को आप नहीं कर पाएंगे। और वन हैंडेड यूसेज को और आसान बनाने के लिए अब आपको सेटिंग्स में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर नया वाला वन हैंडेड मोड भी मिल गया है। बेसिकली इस तरीके से आपको नीचे स्वाइप करना है और पूरी की पूरी स्क्रीन नीचे आ जाती है ताकि कुछ भी यूज करना है तो आसान हो जाए, और उसके बाद इस तरीके से ऊपर चली जाएगी। एक बढ़िया डिस्प्ले के साथ इस फोन में स्पीकर्स का एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा है। इसमें आपको डुअल स्पीकर्स दे रखे हैं, डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट है और अगेन एक बढ़िया चीज ये है कि साउंड के रिलेटेड भी बहुत बढ़िया features दे रखे हैं, जैसे कि डोल्बी एटमॉस की मदद से आप साउंड को और ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हैं साउंड एक्सपीरियंस को बेटर करने के लिए। यहाँ पर डोल्बी एटमॉस के अंदर आपको कुछ प्रीसेट्स दिए गए हैं। वनप्लस के अंदर ये स्पेशल ऑडियो का फीचर तो आपको पहले से मिलता था, लेकिन ये सिर्फ सपोर्टेड साउंड्स के लिए है। अब आपको होलो ऑडियो का फीचर मिल गया है। अगर आप अपने फोन के ऊपर एक से ज्यादा ऑडियो प्ले कर रहे हैं, मान लीजिए कोई वीडियो प्ले हो रहा है, साथ में नोटिफिकेशंस आ रही है, म्यूजिक भी प्ले हो रहा है, तो आप हर किसी साउंड को अलग डायरेक्शन से सुन सकते हैं और आप कस्टमाइज कर सकते हैं कि आपको म्यूजिक किस तरफ से सुनना है, नोटिफिकेशंस की साउंड किस तरफ से आनी चाहिए और वीडियोस किस तरफ से प्ले हो। वैसे साउंड के रिलेटेड एक और ऑप्शन जो अगेन थोड़ा छुपा के दिया गया है, लेकिन अगर आप नोटिफिकेशन टोन में जाएंगे तो आपको एक डायनामिक टोन्स का ऑप्शन मिलता है। बाय डिफॉल्ट बहुत बोरिंग सा साउंड है, लेकिन आप ये इंटरेस्टिंग साउंड्स को अपना नोटिफिकेशन साउंड बना सकते हैं और ये हर बार आपको एक नया साउंड प्ले होता है।
परफॉर्मेंस के मामले में तो यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं मिलेगी। Under 40,000 one of the best processor जो आपको मिल सकता है, स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 इसके अंदर आपको मिलता है। बीजीएमआई तो आप इस फोन में स्मूथ 90 एफपीएस और एचडीआर एक्सट्रीम तक खेल सकते हैं। वैसे अगर आप गेमिंग करते हैं तो आपको इस फोन में एक गेमिंग असिस्टेंट भी मिल जाता है जिसके अंदर काफी सारे अच्छे ऑप्शंस हैं। आप यहाँ से प्रो गेमर मोड यूज करके ज्यादा बेटर एफपीएस ले सकते हैं। आप सिस्टम स्टैट्स एनेबल कर सकते हैं एफपीएस और ये सब स्क्रीन पे देखने के लिए। इवन यहाँ पर वॉइस चेंजर का ऑप्शन आपको दिया गया है और यहाँ पर जीपीयू सेटिंग्स भी हैं जिसकी मदद से आप ग्राफिक्स को और बेटर कर सकते हैं। और काफी टाइम के बाद इस प्राइस रेंज के किसी स्मार्टफोन में आपको एक बड़ी बैटरी मिल रही है। इसमें आपको 5500 एमएएच की बैटरी दी गई है और साथ में 100 वोल्ट की चार्जिंग भी दे रखी है। लगभग 25 मिनट के करीब ये फोन आपका फुल चार्ज हो जाएगा। वैसे इस फोन की चार्जिंग को और फास्ट करने के लिए आपको सेटिंग्स में बैटरी के अंदर एक स्मार्ट रैपिड चार्जिंग का ऑप्शन दिया गया है। अगर आपका फोन डिटेक्ट करता है कि आपको भी जल्दी से चार्जिंग की जरूरत हो सकती है, मान लीजिए आप सुबह सुबह फोन को चार्जिंग पे लगाते हैं, तो फोन ऑटोमेटिकली चार्जिंग को और ज्यादा फास्ट कर देगा और आपके चार्जिंग टाइम को और कम कर देगा। बाकी नेटवर्क प्राइवेसी सिक्योरिटी की बात करें तो ये एक 5G फोन तो है ही, इसमें आपको 5G के 8 बैंड मिलते हैं। 4G भी अगर आप यूज करते हैं उसकी कनेक्टिविटी बहुत ही बढ़िया है। 4G प्लस बहुत आसानी से कनेक्ट हो जाता है और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आपको मिलती है। वैसे नेटवर्क स्पीड को और बेटर करने के लिए कुछ बढ़िया ऑप्शंस भी आपको दिए गए हैं। वाईफाई असिस्टेंट के अंदर आपको डुअल चैनल नेटवर्क एक्सेलरेशन का ऑप्शन मिल जाता है। बेसिकली वाईफाई और मोबाइल डाटा को आप एक साथ यूज कर सकते हैं। इवन आप दो वाईफाई नेटवर्क्स को भी एक साथ कनेक्ट करके फास्टर इंटरनेट कनेक्शन यूज कर सकते हैं। वाईफाई टेथरिंग भी इस फोन में सपोर्टेड है, मतलब कि अगर आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप साथ में अपना हॉटस्पॉट ऑन कर देते हैं तो वाईफाई बंद नहीं होगा, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। और सारे सिक्योरिटी features भी आपको सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में नीचे यहाँ पर मिल जाते हैं, जिसके app lock, hide apps, private safe, किसी भी फाइल को आपको हाइड करना है या पासवर्ड प्रोटेक्ट करना है, इमेजेस, वीडियोस, ऑडियोस, डॉक्यूमेंट्स, हर चीज को आप यहाँ से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। फाइनली अगर कैमरास और कैमरा features की बात करें तो इस फोन में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। कैमरास के मामले में वैसे ये फोन बेस्ट नहीं है इस प्राइस रेंज में। कुछ कैमरा सैंपल्स मैं आपको दिखा रहा हूं, मैंने इस फोन के रियर कैमरास और फ्रंट कैमरा से कैप्चर किए हैं। आप देख सकते हैं कि कैसी इसकी कैमरा परफॉर्मेंस है। वैसे इसके कैमरा में एक बढ़िया फीचर आपको वीडियोस के लिए मिल जाता है। आप इस फोन में वीडियो पोर्ट्रेट मोड यूज कर सकते हैं, मतलब कि वीडियोस के अंदर भी बुके इफेक्ट को एनेबल कर सकते हैं। और सिर्फ रियर कैमरा ही नहीं, ये चीज आप फ्रंट कैमरा में भी यूज कर सकते हैं। मोर ऑप्शंस के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर डुअल व्यू वीडियो का ऑप्शन भी दिया गया है। अगेन अगर आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों को एक साथ यूज करके वीडियोस बनाना चाहते हैं, यहाँ पर आप लेआउट वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। एक और फीचर कैमरा का जो मुझे बहुत बढ़िया लगा दोस्तों, प्रो मोड के अंदर अब आप जेपीजी के साथ साथ रो और रो प्लस फोटोज भी कैप्चर कर सकते हैं। बाकी कुछ और चीजें भी हैं जिसके बारे में हमने पूरी वीडियो में बात नहीं की, जैसे इसमें आपको एक अलर्ट स्लाइडर मिल जाता है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, आईआर ब्लास्टर भी आपको दे रखा है। बॉक्स में जो कवर आपको दिया गया है वो नॉर्मल टीपीयू केस नहीं है, एक बढ़िया क्वालिटी का केस है।
ओवरऑल 40,000 की प्राइस में मुझे तो ये फोन बढ़िया लगा। अगर आपको कुछ और जानना है इसके बारे में तो नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा जरूर से लाइक करके और नीचे कमेंट्स में बताइएगा और शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसे वीडियोस देखना चाहते हैं।